हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो? माइ नेमी सीया, इस गुपतर आप देख रही है EJ Tech Solution फ्रेंड्स, आज हम आपको Tally ERP 9 के बारे में बताएंगे Tally ERP 9 में कैसे कंपनी क्रेट की जाती है इसके अंदर कैसे लेजर को क्रेट किया जाएगा कैसे हम purchase vouchers को चड़ाएंगे with GST कैसे हम अपने sales voucher को चड़ाएंगे with GST और फिर हम अपने financial accounts कैसे देख सकते हैं इस सब हम आप चिकेवल 20 मिन्टों के अंदर समझ जाएंगे complete Friends, आगे चलने से पहले लेकिन में चैनल को प्लीज सब्सक्राइब कर देना क्योंकि हम अपने next वीडियो में इसमें हर एक topic के उपर detail में वीडियो बनाएंगे ताकि हम जब भी आपके पास next वीडियो डालें तो आपके पास यह असानी से पूंच जाए और प्लीज आप में चैनल को subscribe करने के बाद जो यहाँ पर घंटे का बटन है इस पर जूर प्लैस कर देना था कि आपके पास इसके लिए notification भी पूंच जाए चलो friends start करते है friends यह दिखी मेरे desktop पे है टैली ERP9 यह मैंने tallysolution.com से download कर रखी है इस पर हमने click किया इसके यह मैंने कोई fee बगादा नहीं पे कर रखी तो यह हमने escape पे click कर दिया escape पे click कर दिया तो सबसे पहले जब भी आप टैली ERP9 खोलो गई और आपको नई company create करने पड़ती है तो हम create company पे जाएंगे अगर आपने अल्रेडी कोई company मना रखी है तो आपको select company पे click करना पड़े तो अब हम create company पे click करते है सबसे पहले यहाँ पे देखी एड्रेक्टर कि जो आपका data जो save होएगा वो कहाँ पे save होएगा अब माद लिए मैं को यह data save करना पने desktop पे तो मैंने इसके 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 इहाँ पे tally 9 का फोरोडर बना रखा है तो हम right click करेंगे property पे जाएंगे location पे जाएंगे तो इसको हमने select कर लिया select करने के बाद control पलस c प्रेस किया फिर हम tally पे गई और वही हमने खोली directory पे control पलस alt पलस v यह हमने directory दे जी कि जो हमारा data है वो कहाँ पे save होएगा तो हमारा data यहाँ पे save होएगा फिर हमने company का नाम देना है मान लिए आप जिस company में काम करने लगे तो है गुप्ता आसिस एंड एसोसेट्स यह हमारा company का नाम आ गया जो mail name है वो भी same रहे हो address कहां की company है यह पानीपत के country होगे हमारी इंडिया state जिस state में हमारी company है वो state आ जएगा pin code आ जएगा जैसे यहां का जो pin code है वो हमारा 132 103 है फिर हमारी company का जो भी phone number है वो आ जएगा mobile number आ जएगा fax है तो fax number आ जएगा email id बनी हुए तो email id आ जएगी website है तो website भी आ जएगा फिर हम जब से books start कर जाए हमारा जो financial year है वो कब से start होता है हमेशा अप्रेल से start होता है तो हम नहीं यहापर आ जाल दीए 1 अप्रेल 2 जाए books कब से start करने है कई बाग क्या हो सकता है कि जो हमारी company है वो बीच से start हुई है यह हमारी safety points है कि अगर हम कोई password अरकना चाते है इस company बनाने के लिए तो हम यहापर password डाल सकते है वो ही password हमें repeat करना है यहापर huge security control इसके लिए तो मैं आपके लिए एक specie लिए अलग से video बनाऊँगा 5-7 minute की उसके अंदर मैं आपको समझाऊँगा कि हम यह tally में ताकि हमारी company में मान लिए कोई 10 workers है जो इस tally पर गाम करते है तो आप यहीं देख सकते है कि किस-किस worker ने कितना कितना काम किया है तो उसके लिए यह feature applicable होती है लेकिन फिलाल मैं अभी 9 रखोगा इसे मैं अलग से वीडियो में संझाऊँगा ठीक है तो यह हमारी company create होगी सबसे पहले हमने किया गया create company पर गया तो हमारी बन गयी है Gupta Assis & Associates अब यहां पर देखिए आप जो date of last entry है यहां पर दिखादा है no voucher enter अभी तक क्योंकि कोई voucher एंटर ने हुआ तो सबसे पहले हमने company create करी अब हम create करेंगे ledger फिर हम जाएंगे ledger पर ledger के अंदर single ledger एक एक करके ledger create कर सकते हो अगर आपको ज़्यादा ledger create करना ही करते है तो multiple ledger अंदर भी कर सकते हो मान लीजी आपके 5 ऐसी party जिनसे आप माल बेचते हो ठीक है तो multiple ledger में चली जाएगे आप अगर आपको एक single single party create करना ही है तो single ledger के अंदर create पर click किया हमने मान लीजी सबसे पहले तो हम capital जो proprietor है जो मालीक है उसका खातार डाल देंगे यहाँ पर तो इसके इंदर जो proprietor है आसिस गुपता है तो हमने यहाँ पर आसिस गुपता उसके bracket में लिख दिया ताकि समझ आजया कि यह कूँ है proprietor capital account तो inventory value to affected होती ही हमने यहाँ पर उसका address डाला pen number है तो pen number डाला तो हमने इसे save कर दिया save करने के लिए जो shortcut की है वो control plus यह है उससे भी आप save कर सकते हो फिर हमने उस company के अंदर क्या होएगा purchase भी होएगी तो हमने यहाँ पर purchase account बना लिए under the head purchase accounts inventory value are affected yes type of ledger not applicable कर दिया friends अब जैसे में यहाँ पर purchase account बनाया आपने दिखा यहाँ पर JST के बात ही निकल तो सबसे पहले हमने company create करने के बात उस company की statuary info डालने होती है कि वो company का JST number क्या है rat number क्या है यह चीज़े डालने होती है तो हम इसके लिए gateway of tally में जाके F11 क्लिक करेंगे F11 के बात हम statuary taxation के अंदर जाएंगे और यहाँ पर enable GST पर yes करेंगे set oblique alter GST details yes करेंगे तो अब यह सबसे पहले पूछते है कि state क्या है किस company जो आपकी company है वो कहा की है तो हमने यहाँ पर डाल दिया registration time वो regular dealer है या composition dealer है आप सब जानते है regular dealer भी जो input लेते हैं जो composition dealer भी जो 1% tax देते हैं अपनी sale पर उन्हें कोई input का benefit ने मिलता इसके बारे में हम आपको GST की video जो हम डाल लेंगे उसमें समझ आलेगा तो हमने यहाँ पर regular dealer किया necessity of other territory no GST number party का GST number क्या है 06 ABCDE 1234 P1ZY applicable form एक चादू हो जामने periodicity of GST1 अगर company की turnover अगर company की turnover हमारी date code से उपर गी है तो GST1 मंतली जाएगी अगर date code से कम है तो quarterly जाएगी तो अब मान देता हूँ मैं इसके अंदर turnover जो है हमारी date code से उपर जाएगी EV bill applicable है उस state में हम जी है हर्याना में है बिल्कुल है applicable कब थे 1 अपर है 2019 से बिल्कुल है कितनी value से उपर के लिए है 25,000 उपर है हमारी value होगी तो हमें बनाना पड़ता है EV bill बिल्कुल जी तो क्या interstate मतले कि अगर हम हर्याना की हर्याना में माल सेल कर देता है तो क्या EV bill बनाना पड़ता है बिल्कुल बनाना पड़ता है जी अगर आपकी value 25,000 उपर है Enable tax liability on advance receipts Friends जिब GST आया था तो उसमें ये कहा गया था कि अगर कोई party advance receipts भी करती है तो भी उसे GST बनना पड़ता है बिल्कुल माल बाद में बेच रहो और services के case में तो even applicable हो जाता है कई बाद तो कि जब हम advance receipts करता है तो भी साथ की साथ GST बनना पड़ता है लेकिन यहाँ पर हम goods sale करते है माल बिचते है तो अब GST नहीं इसे बन करते है कि अगर आप goods बेच रहो और आपको advance receipts हो है तो आपको उसके उपर GST भी बनने की जूत नहीं तो अब हम इसमें no click करेंगे set oblique enter GST rate detail इसको हम no रखें नहीं से है अगर हम change भी करना जाते है तो बाद में कर सकते हो कोजी करनी है enable GST classification no provide LUT oblique bone detail यह exporter के case में applicable होता है लेकिन यह party है exporter नहीं है तो हम यहाँ पर no click करेंगे ठीका friends तो यह पूछता है enable wet applicable नहीं है जब GST आ जोगा वो तो प्रेटोल पंक उब गयाद वालो पर wet applicable है तो यह party जो है प्रेटोल पंक नहीं है तो हम यहाँ पर no करेंगे excise नहीं रहा फिर आते enable TDS अगर यह party TDS deduct करती है और parties का फिर हम यहाँ पर yes करने के जोटा otherwise no रहेगा इसी तरह अगर TCS collect करती है तो yes करने पड़ेगा पार्टी का pen number डल ज़ेगा इसी तरह अगर कोई company है registered करने है private limited या public limited करने है तो यहाँ पर c number डल ज़ेगा अब हम यहाँ पर yes करेंगे अब हम द्वारा रिखेंगे हमने एक ledger बनाए था purchase का अगर हमने उसे change करने हैं तो हम alter पर जाके change कर सकते हैं तो अब यह देखें आप यह देखो चार ledger बनाए है इस केंदा तो जिबकि हमने तो बनाए थे क्यों 2 या यह कैसो profit and loss का अब अब आगया यह already built होते हैं कोई भी कंपनी आप start करोगे इंटली के अंटर तो यह already 2 ledger बने हो इसका आपको यह 2 ledger बनाने की तो बिल्कुल भी जूरी तो हम आपने purchase बनाए था अब purchase भी द्वारा क्लिक करके देखो देखिए यहां पर क्यों पहले यहां तक आ रहा था purchase under purchase accounts inventive value all affected type of ledger यहां तक आ रहा था लेकिन अब आ गया है हमारा PgGST applicable है yes applicable है setably alter GST detail yes nature of transaction यह अपतानी पड़ती है कि हमारी purchase taxable है adjuncted है क्या है तो हमने यहां पर purchase taxable कर लिया integrated tax 5% मानले जी यह जो item हम यहां पर enter करें 5% वाले friends एक चीज़े बताता हूं मानले जी आप किसी company में जा रहे हूं उसके अंतर जो item में वेचे जाती है वह 3 tax rate के है तो हम यहां पर पर प्रणा लेंगे 55% 55% 55% इसी तरह मानले जी किसी company में 2% केल करती है जो अलग अलग tax rate के हूँ 5% की भी 12% की भी तो हम इसका नाम चेंज करते हैं type of supply goods मानले जी अगर आपने इसमें कुछ भी चेंज करना है तो हम यहां पर accept yes या no का option है लेकिन मैं कहता था मैं अब इसका क्या नाम कर दो 55% तो 9 पर गए 55% पर मानलो मैं को यह बीच में से बनने तो मैं ctrl plus a के साथ ctrl plus a क्राइस करो हूँ मैं की यह से बोज़र मैं को निच्छे तर जाने के जूद नहीं इसी तरह हम अब sales बना लें sales 5% under the head sales account type of legend no HGST applicable yes set obligal to GST detail nature of transaction में आजे हमारा sales taxable integrated tax 5% type of supply goods यह हमारा sales लाद यह बन गया ठीक है अब मान ले जिए जिस पाइटे से हम purchase करेंगे उसका नाम क्या है उसका नाम है जी singular and company नाम बनाया under the head purchase करते है तो creditors में जाएगा century creditors maintain balance is bill by bill इसका क्या मिक्स है मान ले यह कि यह party है जिससे हमने purchase कर 40,000 रुप एगा उसका हमने 30,000 रुप की payment करती उस bill के against तो हमने अगर यह देखना हो कि उस bill के against कितनी payment करी है तो maintain balance is bill by bill पर गरनना पड़ेगा otherwise हमें बस खाली यह ही देखना है कि कितना balance चलता रहा है तो हमने transaction का कोई record नहीं रखना कि कि इस bill के against कितने की payment होगी है कितना pending है ठीक है तो हम no पर क्लिक करेंगी normally no यह रखिया invented value is all affected? Yes otherwise आपकी वह entry नहीं होने देगा single end company हर्याना की party है यहां पर हमने उसका GFT number देदेगी यह हमने उसका GFT number डाल दिया और yes पर क्लिक करेंगी इसी तरह है जिसको हम sale करेंगे वह मान लीजी आप अगरवाल store है तो हमने यहां पर अगरवाल store लिखा under the head sunday data maintain balance in bill by bill no, invented value is all affected? Yes अगरवाल store, हिंडिया, हर्याना, पिंकोड आ रहेगा बैंक की डेटेल डालने चाहते रभूर डाल दीजिए registration type, regular dealer है यह सब से important चीज मैं अब दाना बूल गया आपको registration type सामने वाल एक पार्टिक होन है regular dealer है regular dealer जो जिसने GST नंबर ले रखो जो GST नंबर ले रखो फिर होते है composition dealer, जो input नहीं लेते है registration जो ले रखा है लेगि input नहीं लेते है वो flat अपनी sale पे 1% tax भरते है इसी तरह एगा कोई consumer है कि जो goods consume करने है जिसने जिसके पास GST नंबर नहीं है इसी तरह एक unregister दुकान राथ जो है लेकिन उसमें GST नंबर ही नहीं ले रखा तो वो unregistered नहीं है जो मानले जे अग्वार store जो है उसमें GST नंबर नहीं ले रखा तो हमने unregistered पर क्लिक किया और हमने इसे save करते है अभी हमने क्या कि accounts info में जाए थे ledger पर क्लिक किया थे अगर हम किस ledger को देखना जाते है तो display पर जाके हम उसे देख सकते है और उसे अगर change करना तो हम alter में जाके change कर सकते है तो हब हम inventory बनाएंगे कि मानली जी company में friends एक चीज़ हो बताता हूं कि अगर कोई company 2 crore से उपर की sale है फिर तो उसकी item yg बनाएंगे मानली जी एक company है जिसके अंदर plywood है sunmica है ये चीज़े sale होती है तो आपको item yg plywood का अलग item बनाने पड़ेगी ठीक है sunmica की अलग मनानी पड़ेगी board की अलग मनानी पड़ेगी लेकिन अगर 2 crore से कम है तो आप without item भी create कर सकते हो तो हम inventory info पर जाएंगे stock item पर जाएंगे stock item create करेंगे तो हम यहां पर मान के चल़ज़ है कि उसकी 2 crore से कम की sale है तो goods 5% बनाया हमने under the height prime units note applicable GST applicable है हम जी है set oblique alter GST detail yes taxability integrated tax कितना है 5% हमने क्यों IGST डालना है वो CGST यो IGST में अपने आता आता कर लेगा इसे तो हमने यह type of supply roads वो यह से save रहती है फिर हम जाएंगे accounting vouchers में accounting vouchers में आप देखेंगे कि यह हमारे accounting voucher है F4 है हमारा counter जिसके अंदर हम अगर मान लेगी bank के अंदर payment bank के अंदर cash डलवागते हैं bank से cash निकलवागते हैं या एक bank से दूसरे bank में transfer करते हैं तो हम counter ke आंदर int där अगर हम किसी पार्टी को payment कर से या कोई expenses कर दे तो हम payment voucher के अंदर enter करेंगे इसीतरें अगर हम किसी से rece för twee किसी को माल बिच्च या उप से पैसे आये हैं या कोई bank से interest थी मिला तो tummy receipt देंग की फिर हम F8 sales को देखेंगी तो अगर हम किसी को credit में sale कज़े या cash में भी sale कज़े तो हम sales voucher में डालेंगे किसी से credit पचेज कज़े या cash पचेज कज़े तो पचेज voucher में और अगर इनके इलावों कोई हमारी NTA है तो हम general में डालेंगे जैसे मान लीजी हम किसी fixed assets पर depreciation चार्ज करें तो हम general के अंदर डालेंगे ठीके friends तो अब हमने आपको एक purchase और एक sale के अनिटिकर के दिखाऊ वाइस के अंदर purchase पर click किया हमने मान लीजी जी इस party से purchase किया उसका invoice number 1 था bill number देखिए किस date में था जी हो एक अप्लाइल दो हो जाओ निस में किस से हमने purchase किया था syndicate data के से हमना आया था similar end company को तो goods 5% एक लाख का purchase किया था हमने यहां पर particulars में select कर लेंगे purchase 5% फिर हम cght cght का तो लेजर बनाए है नियार आपने तो अब हम cght का लेजर बनाएंगे cght का लेजर बनाने के लिए हमें बाहर जाना पड़ेगा यहीं यहीं की यहीं भी बना सकते है यहीं की यहीं भी बना सकते है friends तो हम alt plus c plus करेंगे तो फिर हम cght का लेजर बना सकते है cght under the head duties and taxes type of duty only tax ght text type central tax percentage of calculation यहां पर डालने की जूट नहीं है क्योंकि मानलीगी आप किसी कमने में ऐसे में हो जिसमें तीन आइटम में taxable है तो अलग लग डालने पड़ेगी तो यहां पर छोड़ दो आप मैं आपकी देख लो तो ctrl plus a के साथ मैंने सेव करती हैं तो यह देखिए अपने आप tax calculate होके आ गया हमें अमांट में टागने पड़ेगी अपने आप आजेगा इसी तरह अब हम के साथ क्या अपनाएंगे बोलो बोलो sgst type of duty public tax gst tax type state tax percentage of calculation नहीं डालने के जूतियार बताये तो था थो sgst आगया हमारा 25 अगर सामने वाली पार्टी से जैसे हमने इस केस में एक लाग पांचीजार रुपे का goods प्रचेश किया तो थो हमें ev bill डालना पड़ेगे यहाँ पर क्लिक करेंगे यहाँ पर उसकी detail आगी invoice number आजेगा ev bill की detail आजेगी ev bill number आजेगा ev bill की state में create के है वह आजेगा किस चीज के through माल आया था, road के दवाल आया था, किस transporter के दवाल आया था, more detail आजेगी तो वह आपको ev bill साथ में लगा पाएगा उसके अंदर से आप डाल सकते हैं तो मैंने यहाँ पर control प्लस ही करके उसे save कर दिया और यहाँ पर हम इसका bill number डाल देंगे इसी तरह है अब हम क्या चड़ाएंगे, sale चड़ाएंगे, किसको sale करना है अगवाल store जो की एक unregister party है routes 5% मान लिए हमने इसे 50,000 पर का माल बेच दिया है तो sale 5% पर click करते हैं cgst अपने आपादी amount, sgst की भी अपने आपादी amount, gst ev bill की detail डालने पड़ेगी क्योंकि 50,000 पर से उपड़ का है तो यह detail आपको ev bill जब बनाओगे, उस calendar में बिल जाएगा तो फिर हम narration डालतेंगे, narration में bill number हमारा कुम सा था, हमने भी bill number एक काट था है भाई, नहीं नहीं कमपनी स्टार्ट होई है, अप गयाल का गवाम है, तो एक ही bill number डालने में, enter जाते है ठीक है friends, तो अब हमने 25 का सेल का bill चटाना सिखा इसके इंदर, फिर अब हम मानले ये 25 सेल देखना जाते हैं, तो कैसे कैसे देख सकते हैं सबसे पहले तो हम डिस्प्ले में जाके, अकाउंट बुक्स में जाके, लेजर में जाके, यहां पर अपना कोई इसा भी लेजर खोल के देख सकते हैं, मानले ये 25-5% है, इसे देख सकते हैं तो अगर हम ले इसका पीरिट चेंज करना हो, जैसे यहां पर फोर 1 अपरेल 2019 दिखा रहे हैं, तो वो आल्ट पलस F2 से कर सकते हैं, चेंज पिरिट में जाके, फोर हम एक चाहर दो 2019 से लेके, 31-3-2-0-20, आल्ट पलस F2 क्लिक करना पड़ेगा, तो अब आप देखिए, यह अगर हमने पिरिट चेंज करना हैं, तो क्या दबाएंगे, आल्ट पलस F2, तो फोर हम एक चाहर दो 2019 से लेके, 31-3-2-0-20, तो यह हमने सिंगला इंड कमनी का लेजर देख लिगा, कितने दिन है इसके, एक लाख पांच जार रुपे, यह देखिए, एक लाख पांच जार इसी तरह हमने प्रोफित लोस काउंट देखने हैं, तो हम प्रोफित लोस काउंट पे एंटर करेंगे, आल्ट पलस F1 से डिटेल में खुल जाता है, डिटेल में, तो इसके अंदर हमने पचेते के लिए 1,00, रुपे की होगी, सेल होगी हमारी 50,000 रुपे की स्टो कितना ब अचे रहा है, फ्रेंड्स, प्रेंटिकल लाह में एक चीज बताएए, स्टोक हमें आइडिया होता है कि हमारी दुकान में कितना है, एकुरेट तो या तो हमने आइटम वाइज बिल्कुल स्टोक लेट का दखो तक पता चलेगा, ठीक है, क्योंकि इसके अंदर तो करना है कि क्लोजिंग स्टोक हमारे पास 31,220 में कितना बच गया, तो हमने इस होई चेंज करना पड़े हो, तो वह कैसे करेंगे, हम जाएंगे इन्वेंटिव वाउचर्स में, एंटर करेंगे, फिजिकल स्टोक पे R पलस F10 में जाएंगे, 31,320, गूट 5 परसेंट वालो म मान के चलता हूँ, मान लो मेरे पास 55,000 पर पचा होगा है, तो मैंने आपर मॉंट एंटर करी, कॉंट 2 पलस A के साथ, इसे सेव करती है, प्रोफिट एंड लोस काउंट में अब जा गे लिखा आप इसे, तो अब आपका स्टोक कितना आ आ गया, 55,000 पर प्रोफिट कितना पांच है चालते है, ठीक है फ्रेंड्स, बाके आप नहीं चैनल को जू से जू सब्सक्राइब करना ताकि जो मैं नेक्स्ट वीडियो बनाने वाला हूँ, बहुत है इंटरस्टिन वीडियो होने वाली है, क्यूंकि अब मैं आपको हर टोपिक के बाले में, टैली या पिना ठीक है प्रेंड्स, थैंक्यू